एलआईसी प्रस्तुत करता है Digital Baal Mela, बच्चों के लिए बड़ा अवसर। HimachalPradeshVidhansabha BaalSatra 12 जून 2023। अड़सठ बच्चे पहुंचेंगे शिमला, इक्कीस हजार का इनाम।
स्वास्थ्य है जीवन का सार, इसके बिना है सब बेकार। हमारा स्वास्थ्य हमारी सबसे बड़ी दौलत होती है और इसका एहसास हमें तब होता है जब हम इसे खो देते हैं। अस्वस्थ होने पर अंधेरा ही अंधेरा होता है, जिंदगी की किरण दिखाई नहीं देती, मानो जिंदगी वीरान हो गई हो और अपनी ही आवाज़ तक सुनाई नहीं देती। नमस्कार, मैं Ritika, government senior secondary school Kotla Bangi में ग्यारहवीं कक्षा की छात्रा हूँ। Education block Rajgarh, district Sirmaur. मैं स्वास्थ्य मंत्री पर अपने विचार प्रस्तुत करना चाहती हूँ। जो गरीब किसान मजदूर है उन्हें खतरनाक बीमारियाँ जैसे हार्ट अटैक, कैंसर जैसी अनेकों खतरनाक बीमारियाँ हो जाती है और वे इसका इलाज नहीं करवा पाते क्योंकि इसका इलाज अत्यधिक महंगा होता है। यदि मैं स्वास्थ्य मंत्री बन जाऊं तो हर एक किसान, हर एक गरीब व्यक्ति को 50% सब्सिडी दी जाएंगी। हर एक पंचायत लेवल पर योग प्रशिक्षण केंद्र खुलेंगे। जगह जगह पर हॉस्पिटल्स का होना अनिवार्य होगा। दुर्घटना से ग्रसित व्यक्तियों का तुरंत इलाज अनिवार्य होगा। देश के हर टैक्स पेयर का इलाज मुफ्त करूंगी। हर पंचायत में एक प्राथमिक उपचार केंद्र होना चाहिए। साठ साल से ऊपर व्यक्तियों का इलाज मुफ्त करूंगी, भले ही वह सरकारी अस्पताल हो या अस्पताल निजी हो। स्वास्थ्य जांच बिल्कुल मुफ्त होगी। हर पंचायत में जागरूकता अभियान चलाए जाएंगे। एम्बुलेंस सेवा निशुल्क दी जाएंगी। महिलाओं के लिए अलग से स्वास्थ्य संबंधी प्रशिक्षण चलाया जाएगा और इसी सारी व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए एक कमेटी का गठन किया जाएगा जो समय समय पर इन सभी स्थानों में जाकर, इन केंद्रों पर जाकर जांच करेगी। धन्यवाद।